नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। दोस्तों, आज मैं भारतीय इतिहास के top hundred one liner questions लाई हूँ, क्वेश्चन एंड आंसर्स, जो कि इंपॉर्टेंट है सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, हिंद यूनानी शासकों के संबंध में मुख्य जानकारी हमें किस स्रोत से मिलती है? उत्तर है इसका सिक्के। फिर नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वैदिक कालीन सर्वप्रमुख देवता कौन थे? उत्तर है इंद्र। कठोर चट्टानों के साथ साथ मुल, मुलायम चट्टाने के भी उपकरणों का निर्माण किस काल में होने लगा? मध्य पाषाण काल में। बैल और हल की सहायता कृषि कार्य की शुरुआत किस काल में हुई? नवपाषाण काल में। नवपाषाण काल के किस स्थल से पात्रों में रखकर शवों को दबाए जाने के अवशेष प्राप्त हुए हैं? आदि चलनू। शवाधान की दाह संस्कार की प्रक्रिया किस कालखंड में शुरू हुई? मध्य पाषाण काल में। भूमध्य सागरीय और अल्पनी आर्मीनी लोगों ने भारतीय को कौन सी भाषा दी? द्रविड़ भाषा। चावल के उत्पादन के साक्ष्य किस सैंधव पुरास्थल से प्राप्त हुए हैं? रंगपुर एवं लोथल से। किस सेंधव पुरास्थल से फर्श के निमित्त अलंकृत ईंटों का प्रयोग किया गया था? कालीबंगा। सूद का सर्वप्रथम उल्लेख ऋग्वेद के किस मंडल में मिलता है? दशम मंडल में। ऋग्वेद के दूसरे मंडल से लेकर सातवें मंडल तक को क्या कहा जाता है? वंश मंडल। आजीवन अविवाहित रहने वाली लड़कियों को वैदिक काल में क्या कहा जाता था? अमाजू। सर्वप्रथम किस उपनिषद में ब्रह्मचर्य, वानप्रस्थ एवं संन्यास चार आश्रमों का वर्णन हुआ है? जाबाल। ऋग्वेद में किस नदी के तट पर दाशराज्ञ युद्ध लड़ा गया था? रावी नदी के तट पर। किस जैन ग्रंथ में महावीर के कठोर तपश्चर्य एवं कायाक्लेश का रोचक विवरण मिलता है? आचारांग सूत्र से। ऋग्वेद के श्लोकों में किन तीर्थकारों के नामों का स्पष्ट उल्लेख हुआ है? ऋषभ एवं अरिष्टनेमी। बुद्ध की सर्वाधिक मूर्तियों का निर्माण किस कला के अंतर्गत हुआ है? गांधार कला के अंतर्गत। सांसारिक दुखों से मुक्ति हेतु बुद्ध ने किस मार्ग की बात कही? अष्टांगिक मार्ग की। रुहेलखंड तथा मध्य दोआब के क्षेत्र में कौन सा महाजनपद स्थित था? पांचाल। किस यूरोपीय विद्वान ने सैंड्रोकोटस की पहचान चंद्रगुप्त मौर्य के रूप में की? विलियम जोन्स ने।
मैस्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में कितने समय रहा था? छह वर्ष, यानी सिक्स इयर्स। बिंदुसार के लिए यूनानी स्रोतों में कौन सा नाम आया है? अमित्रोकेटस। अशोक के शिलालेखों में उल्लेखित ताम्रपर्णी किस देश के लिए प्रयुक्त हुआ है? श्रीलंका के लिए, क्योंकि हमारा पड़ोसी देश है। अशोक के किन शिलालेखों में खरोष्ठी लिपि का प्रयोग हुआ है? मानसेहार एवं शहबाजगढ़ी। दो पतवारों वाले जहाज़ का चित्र किस शासक के सिक्कों पर मिलता है? यज्ञश्री शातकीर्ण। कलिंग के चेदी वंश का सर्वाधिक प्रतापी शासक कौन था? खारवेल। कला की किस शैली को ग्रीक बौद्ध शैली की संज्ञा दी जाती है? गांधार शैली को। नक्षत्रों को देखकर भविष्य बताने की कला भारतीयों ने किनसे सीखी? यूनानियों से। संगम साहित्य में वैच्ची शब्द का प्रयोग किस अर्थ में हुआ? गोहरण। हर्षवर्धन और चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय के बीच किस वर्ष युद्ध हुआ? 634 ईस्वी में। मध्य प्रदेश में स्थित एरन अभिलेख का संबंध किस शासक से है? समुद्रगुप्त से। शक संवत का प्रारंभ किसने किया था? कनिष्क ने। चीन से व्यापारिक संबंध बनाने के लिए किस चोल शासक ने अपने दूत मंडल भेजे? राजस्थान प्रथम। पाल वंश के किस शासक ने विक्रम, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की? धर्मपाला ने। मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में अरबों का सिंध पर कब आक्रमण हुआ? 712 ईस्वी में। अलबरूनी ने किस ग्रंथ की रचना की? किताबुल हिंद की। मोहम्मद गौरी ने भारत में अपना अंतिम अभियान किसके विरुद्ध किया? खोखर। दिल्ली सल्तनत की सीमा का सर्वाधिक विस्तार किस सुल्तान के समय हुआ? मोहम्मद बिन तुगलक के समय। तारीख ए फिरोज शाही की रचना किसने की? जियाउद्दीन बर्नी ने। भारतीय संदर्भ में अबुल फजल सूफी मत के कितने सिलसिले? चौदह। भक्ति को दार्शनिक आधार देने वाली प्रथम आचार्य कौन थे? रामानुज। विशिष्टाद्वैत संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? रामानुजाचार्य ने। रामायण का बांग्ला रूपांतर किसने किया था? कृतिवास ने। बाबर ने अपनी आत्मकथा तुजुके बाबरी किस भाषा में लिखी थी? तुर्की में। 1601 ईस्वी में किस दक्षिण भारतीय राज का मुगल साम्राज्य में विलय किया गया? खानदेश। मुगल काल में वास्तविक कृषि उत्पाद या फ़सल में राज्य के अंश को क्या कहा जाता था? माल या खराज। शिवाजी का राज्य कितने प्रांतों में विभक्त था? प्रांत।
दोस्तों, ये वाले क्वेश्चन का आंसर हम बाद में बताएँगे। शिवाजी का राज्य कितने प्रांतों में विभक्त था? नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पेशवा के समय मराठा संघ की समस्त शक्ति पेशवा के हाथों में आ गई? उत्तर है बाजीराव प्रथम। इलाहाबाद की संधि किनके बीच हुई थी? अंग्रेज़ और शाह आलम द्वितीय के। अवध में स्वतंत्र राज्य की स्थापना किसने की? बुरहानुल मुल्क ने। कुतुबुद्दीन ऐबक ने कहाँ पर अपनी राजधानी बनाई? लाहौर में। इल्तुतमिश के किस प्रतिद्वंदी ने सिंधु में डूबकर आत्महत्या कर ली? नसरुद्दीन नसरुद्दीन कुबाचा ने। मराठा साम्राज्य का साम्राज्य का अंतिम पेशवा कौन था? बाजीराव। भारत में पुर्तगाली राज्य की स्थापना का श्रेय किस वायसराय को दिया जाता है? फ्रांसिस्को डी अल्बुकर्क को। बंगाल में चंद्रनगर नामक प्रसिद्ध फैक्ट्री की स्थापना किस यूरोपीय शक्ति ने की थी? फ्रांसीसी। बक्सर के युद्ध की समाप्ति किस संधि से हुई थी? इलाहाबाद की संधि से। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस क्षेत्र में अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित की? सूरत। मुर्शिदाबाद कब तक बंगाल की राजधानी के रूप में स्थापित रहा? सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी, सेवनटीन सेवेंटी थ्री ईस्वी। 1764 में हैदर अली के विरुद्ध पहला आक्रमण किसने किया? पेशवा माधवराज। पेशवा माधवराव है दोस्तों, माधवराज मत पढ़ लीजिएगा। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध की समाप्ति किस संधि से हुई? मंगलौर की संधि से। बंगाल में स्थायी बंदोबस्त की व्यवस्था किसके द्वारा की गई? लॉर्ड कॉर्नवालिस। बंबई में रैयतवारी बंदोबस्त की व्यवस्था किसके द्वारा की गई? एल्फिंस्टन। महलवारी व्यवस्था का सूत्रपात किसने किया? हॉल्ट मैकजी ने। द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध की समाप्ति किस वायसराय के शासनकाल में हुई? लॉर्ड रिपन। भगवत गीता का अंग्रेज़ी भाषा में अनुवाद कंपनी के किस अधिकारी ने किया? विल्किंस। 1791 में बनारस में संस्कृत कॉलेज की स्थापना किसने की? जोनाथन डंकन ने। हंटर कमीशन के गठन के समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड रिपन। भारतीय सिविल सेवा में प्रथम भारतीय के रूप में चयनित होने का गौरव किसे प्राप्त है? सत्येंद्र नाथ टैगोर को। ऑल इंडिया पीपल्स कॉन्फ्रेंस का गठन किस वर्ष हुआ? 1927, 1927। 1935 के भारत प्रशासन अधिनियम के तहत संघीय मंडल में देशी रियासतों के लिए कितनी सीटें आरक्षित की गईं? एक तिहाई भाग। किस वायसराय के शासनकाल में भारतीय शासन अधिनियम 1909 पारित हुआ था? लॉर्ड मिंटो द्वितीय। किस वायसराय की हत्या उनके कार्यकाल में भारत में की गई? Lord Mayo.
1885 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम सम्मेलन में अध्यक्ष किसे बनाया गया था? एओ ह्यूम को। इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना लंदन में किसने की? श्यामजी कृष्ण वर्मा ने। अखिल भारतीय किसान कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष कौन था? सहजानंद सरस्वती। आर्य समाज के संस्थापक दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? मूल शंकर। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को यह नाम किसने दिया था? दादा भाई नौरोजी ने। 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना कहाँ की गई थी? ढाका में। गांधी जी किनके निमंत्रण पर चंपारण गए थे? राजकुमार शुक्ल के। किस कानून को भारतीय नेताओं ने काला कानून कहा था? Rowlatt act. Congress के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज को अंतिम लक्ष्य निर्धारित किया गया? लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस। गांधी जी एवं एवं अंबेडकर के बीच 1932 में हुए समझौते को किस नाम से जाना जाता है? पूना पैक्ट के नाम से जाना जाता है। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान कहाँ की समानता सरकार सर्वाधिक समय तक रही? सतारा की। किस अधिनियम के द्वारा केंद्र में द्वैत शासन की स्थापना की गई थी? 1935 अधिनियम के द्वारा केंद्र में द्वैत शासन की स्थापना की गई थी। आधुनिक हिंदी साहित्य का पिता किसे माना जाता है? भारतेंदु हरिश्चंद्र को। यहूदियों के पूजा स्थल को क्या कहते हैं? सिनेगॉग। किसे संगीत की प्राचीनतम पुस्तक माना जाता है? सामवेद। भारतीय नृत्य पर सबसे पुरानी पुस्तक नाट्यशास्त्र किसने लिखी? भारत भरत मुनि ने। सत्रिया किस राज का शास्त्रीय नृत्य है? असम का। झावेरी बहनें शास्त्रीय नृत्य की किस विधा से जुड़ी हैं? मणिपुर। कौन से कर का भुगतान केवल मुसलमानों के द्वारा किया जाता था? जकात। न्यू इंडिया अखबार का संबंध किससे था? एनी बेसेंट। प्रशासनिक अव्यवस्था के आधार पर डलहौजी में किस राज्य को ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाया था? अवध को। अशोक के अभिलेखों में किस वंश का उल्लेख नहीं है? संगम का। इंडिया होम रूल सोसाइटी की स्थापना कब हुई? 1905 में। गदर पार्टी की स्थापना कब हुई? 1913 में। भारत का प्रथम मुगल शासक कौन था? बाबर। किस बादशाह ने न्याय के लिए जंजीर लगवाया? जहांगीर ने। फतेहपुर सीकरी शहर किस बादशाह ने बनवाया? अकबर। हुमायूं ने शेरशाह सूरी पर किस सन विजय प्राप्त की? 1540 में। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो जो कि इंपॉर्टेंट है सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए। आगे हम आपके लिए और भी वीडियोस ऐसे ही लाएँगे। Okay, bye bye.